Hockey ke jadugar major dhyanchand. Hindi audio books. एक परिचय। Hockey की दुनिया के बेताज बादशाह, Hockey सम्राट और Hockey ke jadugar कहने वाले मेजर ध्यानचंद का नाम किसी के लिए भी अपरिचित नहीं है। वे खेल जगत के ऐसे देदीप्यमान नक्षत्र थे जो अनेक युगों तक अपनी अलौकिक आभा से भावी खिलाड़ियों तथा देशवासियों को प्रेरित करता रहेगा। उन्हें यह संदेश देता रहेगा कि मनुष्य भले ही कोई भी साधन अपनाए, परंतु उसे अपने देश, अपनी मातृभूमि के प्रति अपने कर्तव्य को कभी भूलना नहीं चाहिए। उसका प्रत्येक कर्म ऐसा हो जो उसके परिवार, समाज व देश के लिए हितकारी, कल्याणकारी तथा गौरव बढ़ाने वाला हो। ध्यानचंद के बचपन में उनमें एक खिलाड़ी के कोई लक्षण नहीं थे, इसीलिए कह सकते हैं कि उनमें Hockey के खेल की प्रतिभा जन्मजात नहीं थी। उन्होंने अपनी सतत साधना, लगन, अभ्यास, संकल्प व संघर्ष के माध्यम से इसे अर्जित किया। यह प्रतिष्ठा केवल उनकी नहीं थी। उन्होंने परतंत्र भारत में अपनी Hockey के उत्कृष्ट प्रदर्शन द्वारा दूसरे देशों को दांतों तले उंगली दबाने पर विवश कर दिया और उन्हें यह विश्वास दिला दिया कि भले ही उस समय देश पराधीन रहा हो, पर उसकी प्रतिभा किसी की दासी नहीं थी। उसकी प्रतिभा पूरे विश्व में अपने देश का नाम आलोकित करने की क्षमता रखती थी। Hockey ke jadugar dhyanchand Hockey के खेल में एक सेंटर फॉरवर्ड के रूप में जाने जाते थे और उनकी इस अद्भुत खेल प्रतिभा ने भारत को एक अलग ही मुकाम पर पहुंचा दिया था। भारतीय Hockey के पूर्व खिलाड़ी तथा कप्तान मेजर ध्यानचंद का नाम भारत व विश्व Hockey के क्षेत्र में सबसे श्रेष्ठ खिलाड़ियों में गिना जाता है। उनके खेल का हुनर तो दूसरे पक्षों को भी मंत्रमुग्ध कर देता था। वे तीनों बार उस भारतीय ओलंपिक टीम के सदस्य थे जो अपने देश के लिए स्वर्ण पदक जीतकर लाई। विदेशी जब उन्हें खेलते देखते तो वाह-वाह कर उठते। वे लगभग 25 वर्षों तक विश्व Hockey के शिखर पर छाए रहे। यही नहीं, उनके परिवार के अन्य सदस्यों ने भी Hockey के खेल की इस परंपरा को जीवित रखा और अपने खेल के माध्यम से देश को अपनी सेवाएं देते रहे। उनके संपूर्ण परिवार ने 5 ओलंपिक स्वर्ण पदक, एक कांस्य पदक तथा विश्व कप के स्वर्ण, रजत एवं कांस्य पदक अर्जित किए, जो कि अपने आप में किसी रिकॉर्ड से कम नहीं है।
एक खेल पत्रकार के शब्दों में, ध्यानचंद जी का नाम जहन में आते ही आंखों के सामने आ जाती है सन 1932 व 1936 के ओलंपिक खेलों की वह तस्वीर जिसमें Hockey के इस जादूगर की स्टिक में गेंद चिपकने के बाद किसी को दिखती ही नहीं थी, और दिखती भी थी तो गोल पोस्ट के जालों में उलझी हुई। दीपक चंदेल, दैनिक जागरण, 29 अगस्त 2002। उनका जन्म दिवस राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। वेना में उनकी एक मूर्ति लगाई गई है जिसमें उन्हें चार हाथों में चार Hockey स्टिक पकड़े दिखाया गया है। भले ही सुनने में अतिशयोक्ति लगे, परंतु वे Hockey के मैदान में अनेक खिलाड़ियों पर भी भारी पड़ते थे। उन्होंने Hockey के खेल में लोकप्रियता का जो कीर्तिमान स्थापित किया, विश्व का कोई भी खिलाड़ी आज तक उसके आसपास भी नहीं पहुंच पाया है। मेजर ध्यानचंद की अंतिम इच्छा यह थी कि Hockey का खेल एक बार फिर अपने स्वर्णिम शिखर तक पहुंचे, अपने उसी मान सम्मान को पुनः पा सके जिसका वही सही अर्थों में अधिकारी है। ईश्वर करे कि उनकी यह इच्छा पूर्ण हो। खेल प्रेमी तथा अन्य पाठकगण major dhyanchand ji की जीवनी से प्रेरणा के कुछ सूत्र ग्रहण कर सके, इसी आशा के साथ rachana bhola yamini. एक ध्यान सिंह से मेजर ध्यानचंद। Hockey के महान जादूगर मेजर ध्यानचंद का जन्म 29 अगस्त 1905 को इलाहाबाद में हुआ। वे एक साधारण राजपूत परिवार से थे। उनके पिता सोमेश्वर सिंह सेना में कार्य करते थे। माता श्यामा देवी एक सरल स्वभाव की सुसंस्कृत महिला थी। उन्होंने अपनी सातों संतानों को अच्छे संस्कार दिए तथा बचपन से देश के प्रति प्रेम व सद्भावना के भाव को विकसित किया। ध्यानचंद के तीन भाई तथा तीन बहनें थीं। क्योंकि पिता सेना में थी, इसीलिए उनका स्थानांतरण होता रहता था। कालांतर में उनका परिवार इलाहाबाद से झांसी आ गया। घर की आर्थिक स्थिति साधारण थी और खेलों के लिए कोई पारिवारिक पृष्ठभूमि नहीं थी। पिता सोमेश्वर जी के स्थानांतर के साथ ही परिवार को भी दूसरे स्थान पर जाना पड़ता और इस प्रकार ध्यानचंद छठी कक्षा के आगे नहीं पढ़ सके।
साधारण शिक्षा पाने के बाद ध्यानचंद सन 1922 में 16 वर्ष की उम्र में एक सिपाही के रूप में भर्ती हो गए। जब वे फर्स्ट ब्राह्मण रेजिमेंट का हिस्सा बने, तब तक उनके मन में Hockey के प्रति कोई विशेष रुचि नहीं थी। उन दिनों सेना में Hockey व फुटबॉल जैसे खेलों का बहुत चलन था। अंग्रेज व भारतीय खिलाड़ी बड़े अभ्यास के बाद खेलते और मैचों में मिली जीत प्रतिष्ठा का प्रश्न हुआ करती थी। ध्यानचंद के लिए यह सब नया था। हालाँकि हम उन्हें ध्यानचंद कहकर पुकारते हैं, परंतु वास्तव में उनका नाम ध्यान सिंह था। यह नाम कैसे बदला, इसके पीछे एक रोचक प्रसंग है। जब उन्होंने सेना में खेले जाने वाले Hockey के खेल को देखा तो इसके प्रति जिज्ञासा होना स्वाभाविक ही था, परंतु वे इस क्षेत्र में बिल्कुल नौसिखिया थे। उन्हें तो सही तरह से Hockey स्टिक भी पकड़नी नहीं आती थी। भले ही पेड़ों की टहनियों से गेंद को ठोकर लगाते हुए खेला हो, परंतु Hockey के इस स्तरीय रूप से उनका कोई परिचय नहीं था। ऐसे में उनकी सहायता के लिए सूबेदार बाले तिवारी आगे आए और वही आगे चलकर उनके प्रथम खेल गुरु व कोच भी बने। बाले तिवारी ने उन्हें Hockey खेलने के लिए प्रेरित व प्रोत्साहित किया और कुछ ही दिनों का अभ्यास देखने के बाद वे जान गए कि यदि ध्यानचंद को उचित प्रशिक्षण व प्रेरणा मिले तो वे Hockey के खेल को नए आयाम दे सकते हैं। वे हर तरह से इस युवा खिलाड़ी का हौसला बढ़ाने लगे। ध्यानचंद उन दिनों ध्यान सिंह कहलाते थे। उन्हें जब भी किसी तरह की कोई दिक्कत आती तो बाले तिवारी समाधान के लिए प्रस्तुत रहते। वे अपने इस नवदीक्षित शिष्य को Hockey के खेल का जो भी गुर देते, वे उसे गुरु मंत्र की भांति अपने पास सहेज लेता। कहते हैं कि जब ग्रहण करने वाला पूरे मन से कुछ ग्रहण कर रहा हो तो शिक्षा देने वाले को भी ऐसा लगता है कि उसका शिक्षा प्रदान करना सार्थक हो गया। यों तो अन्य जवान भी बाले तिवारी से खेल सीखते थे, परंतु ध्यान सिंह की बात ही कुछ और थी। उन्हें तो जैसे अच्छा और बेहतर खेल सीखने की धुन सवार हो गई थी। कुछ ही दिनों में Hockey का खेल उन्हें प्राणों से भी प्रिय हो गया था। जब सारे दिन के कड़े सैनिक अभ्यास के बाद सभी जवान मनोरंजन या विश्राम का बहाना तलाशते तो ध्यान सिंह चंद्रमा की रोशनी में मैदान में अभ्यास करते देखे जा सकते थे।
कुछ ही दिनों में दूसरे साथी उन्हें रात को अकेले इस तरह अभ्यास करते देखने के इतने अभ्यस्त हो गए थे कि मैदान से आने वाली आहट को सुनकर ही वे कह देते, अरे ध्यान सिंह Hockey का अभ्यास कर रहा होगा। जब वे भीतर लौटते तो कई साथी व्यंगबाण छोड़ने से भी बाज न आते। क्यों ध्यान सिंह, अपनी प्रेमिका से मिलकर आ गए? कोई दूसरा कहता, हाँ भाई, Hockey तो इनकी प्रेमिका से भी बढ़कर है। ये उससे मिलने के लिए अपनी थकान की भी परवाह नहीं करते। ये अपनी प्रेमिका को चाहे भूल जाए पर अपनी Hockey को नहीं छोड़ सकते। ध्यान सिंह मुस्कुराकर रह जाते, परंतु उनकी बातों का बुरा न मानते। यह सादगी उनके स्वभाव का एक अंग थी। किसी से बेबात उलझना, कठोर या गलत भाषा का प्रयोग करना या किसी का दिल दुखाना, यह सब तो उन्होंने सीखा ही नहीं था। साथी खिलाड़ी कहा जानते थे कि वे जिसका उपवास कर रहे हैं, एक दिन उसी व्यक्ति के हस्ताक्षर लेने के लिए विदेशी तक लालियात हो उठेंगे। भले ही ध्यान सिंह अपने में मगन थे, परंतु कोई था जो उनके प्रत्येक क्रियाकलाप को बहुत ही ध्यान से परख रहा था। वे थे बाले तिवारी। वे इस खिलाड़ी की अद्भुत प्रतिभा व दृढ़ इच्छा शक्ति को देखकर दंग थे। वे देख रहे थे कि किस तरह ध्यान सिंह अकेले ही मैदान में Hockey की नई नई तकनीकों का अभ्यास करते थे। एक दिन वे उनके पास गए और बोले, ध्यान सिंह, तुम बहुत अच्छी Hockey खेलते हो, पर मेरी एक बात गांठ बांध लो। अगर एक संपूर्ण खिलाड़ी बनना चाहते हो तो दूसरों को पास देना भी सीखो। जब हम किसी टीम के साथ खेलते हैं तो हमें दूसरों को भी गोल करने का पूरा अवसर देना चाहिए। खेल हमें आपसी वैर या स्वार्थपरता नहीं, बल्कि सामूहिक भावना की सीख देते हैं। जी सर, मैं हमेशा आपके दिए इस मंत्र को याद रखूंगा, ध्यान सिंह बोले। तिवारी जी ने उनके सिर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया और बोले, जिस तरह तुम चंद्रमा की रोशनी में Hockey का अभ्यास करते हो, उसी तरह एक दिन Hockey का चंद्रमा बनकर चमकोगे, क्योंकि मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। मैं तो तुम्हें आज से ध्यान सिंह की बजाय ध्यानचंद कहकर ही पुकारूंगा। बस तभी से वे ध्यानचंद कहलाने लगे।
तिवारी जी की भविष्यवाणी सत्य सिद्ध हुई और वे Hockey जगत में एक चाँद बनकर सामने आए। ध्यानचंद के अभ्यास में और भी गहनता आ गई। सेना में होने वाले Hockey खेलों में उनका नाम चमक उठा। अंग्रेज़ अधिकारी उन्हें पहचानने लगे थे। धीरे धीरे उनके Hockey के चर्चे होने लगे थे और वे दिल्ली में होने वाले वार्षिक टूर्नामेंट में खेलने के लिए चुने गए। यह टूर्नामेंट बड़ी ही सरलता से जीत गया। सैन्य अधिकारी इस जीत से प्रसन्न थे और यही मैच था जिसने हमेशा के लिए ध्यानचंद को सेंटर फॉरवर्ड स्थान के लिए नियुक्त कर दिया। दो। पहली विदेश यात्रा। जीवन में अनेक ऐसे अवसर आते हैं जब अप्रत्याशित की संभावना के साकार होते ही मनुष्य के पास कुछ कहने के लिए शब्द ही नहीं रहते। वह किंग कर्तव्य विमूढ़ हो उठता है। ध्यानचंद के जीवन में भी ऐसे ही कुछ क्षण आए थे। हम आपको उन्हीं के विषय में बताने जा रहे हैं। दरअसल, उन्हें अपने साथी खिलाड़ियों के माध्यम से पता चला कि भारतीय सेना Hockey टीम को न्यूजीलैंड भेजने पर विचार कर रही है। यह घटना सन 1926 की है। उनके साथियों ने कहा, ध्यानचंद, तुम तो कितनी अच्छी Hockey खेलते हो। तुम्हारे लिए एक सुनहरा अवसर है। जाओ, जाकर उनसे बात करो। कौन जाने तुम्हें भी विदेश जाकर खेलने का मौका मिल जाए। दूसरे साथी का कहना था कि इस बारे में बात करना भी बेकार था, क्योंकि वे कम पढ़े लिखे और निचले रैंक के जवान को कभी ऐसा अवसर नहीं देंगे। जितने मुँह, उतनी बातें। ध्यानचंद ने सबकी बातें सुनी और वहाँ से बाहर आकर अपने खेल के अभ्यास में जुट गए। यह बात पता लगने पर उनके मन में भी इच्छा जागृत हुई कि काश मैं उस टीम में जा पाऊँ। यद्यपि उन्होंने अपने मन की बात किसी के सामने नहीं रखी। वे उन लोगों में से नहीं थे जो एन केन प्रकारेन अपना काम निकलवा लेना चाहते हैं, परंतु उन्हें अपने हुनर पर पूरा विश्वास था। उनका मानना था कि यदि मुझमें प्रतिभा है और मैं विदेश जाकर खेलने की योग्यता रखता हूँ तो मुझे स्वयं ही जाने का अवसर प्राप्त होगा। उनकी इस विचारधारा के पीछे यह विश्वास भी था कि तत्कालीन परिवेश में खेलों के क्षेत्र में किसी भी प्रकार की राजनीति नहीं चलती थी और प्रतिभा को यथोचित सम्मान मिलता था।
व्यक्ति का हौसला बुलंद हो तो राह में कोई बाधा आ ही नहीं सकती। वे अपनी उसी तत्परता व मनोयोग के साथ रेजिमेंटल Hockey और सेना के अन्य Hockey मैच खेलते रहे। प्रतिदिन ही समाचार आता कि अमुक व्यक्ति को चुन लिया गया, अमुक व्यक्ति को कोशिश करने पर भी अवसर नहीं दिया जा रहा। एक दिन अचानक ही कमांडिंग ऑफिसर का संदेश आया कि वे उनसे मिलना चाहते हैं। ध्यानचंद तो सपने में भी अनुमान नहीं लगा सकते थे कि उन्हें क्यों बुलाया गया है। जब वे वहां पहुंचे तो उक्त अधिकारी ने कहा, जवान, तुम Hockey खेलने के लिए न्यूजीलैंड जा रहे हो। बस वही वे क्षण थे जब उनके मुख से कोई शब्द ही नहीं निकला। उस अभिभूत दशा में वे केवल इतना ही कर सके कि अपने अधिकारी को सैल्यूट ठोका और कक्ष से बाहर आ गए। जैसे ही थोड़ा सचेत हुए कि अपनी बैरक की ओर भागे। साथियों के बीच यह समाचार बांटते समय जैसे उन्हें स्वयं ही विश्वास ही नहीं हो रहा था कि वे अभी-अभी क्या सुनकर आए हैं। अपने करियर के उस दौर में ऐसा अवसर मिलना बहुत सौभाग्य की बात थी। सभी मित्रों ने अपनी हार्दिक शुभकामनाएं व्यक्त की। उन्होंने अपने प्यारे साथी को कंधों पर बिठाकर खुशी जाहिर की। इसी बीच तिवारी जी भी वहां पहुंच गए। वही जानते थे कि इन क्षणों को अपने जीवन में पाने के लिए ध्यानचंद ने कितना परिश्रम किया था। ध्यानचंद की आंखें नम थी। मार्गदर्शक तिवारी जी की आंखों में भी अश्रु छलक पड़े। वे देख सकते थे कि प्रसन्नता के अतिरेक में रो रहे ध्यानचंद के उन आंसुओं के बीच आने वाले अनेक स्वर्णिम अवसरों की ज्योति झिलमिला रही थी। ध्यानचंद के परिवार में इस सूचना को पाते ही हर्ष की लहर दौड़ गई। पहले पूरे परिवार ने इस समाचार को अविश्वास से सुना, किंतु जब उन्हें उसकी सत्यता के विषय में संदेह न रहा तो उन्होंने इसका आनंद उठाया और अंततः सारी कहानी यथार्थ पर जाकर समाप्त हुई। अभी तक के सारे मैच भारत के ही विभिन्न भागों में खेले जाते थे, इसीलिए कभी कोई परेशानी नहीं हुई। किंतु एक साधारण आर्थिक स्थिति वाले परिवार के लिए विदेश भ्रमण करने की तैयारी करना आसान न था। सब जानते थे कि ध्यानचंद को गर्म कपड़ों एवं अन्य आवश्यक सामान की आवश्यकता होगी। यद्यपि ध्यानचंद के लिए यह चिंता का विषय नहीं था। उनके दिमाग में तो निरंतर एक ही बात घूम रही थी, विदेश में Hockey खेलकर अपने देश का नाम रोशन करना। गर्म कपड़े और सामान वगैरह का अभाव उनके लिए कोई मायने नहीं रखता था।
जब व्यक्ति के मन में किसी चीज के लिए जुनून पैदा हो जाता है तो प्रकृति स्वयं ही हर समस्या का समाधान भी प्रस्तुत कर देती है। ध्यानचंद के पिता व मां आपस में दबे स्वर में सामान के प्रबंध की बात कर ही रहे थे कि वे उनसे बोले, मां, आपने सदा हमें सीमित साधनों में ही अपना निर्वाह करना सिखाया है। आज आपकी वही सीख मेरे काम आएगी। आप देखना, मैं कितनी सरलता से सारी तैयारी कर लूंगा और किसी तरह की आर्थिक परेशानी भी नहीं होगी। ध्यानचंद ने सेना से मिले कपड़े एवं ओवरकोट आदि एकत्र किए और उनकी वही किट साथ जाने के लिए तैयार थी। सबने कहा कि ये कपड़े विदेश की शीतलहर का सामना करने के लिए पर्याप्त नहीं होंगे, परंतु उन्होंने सबकी बात को हंसकर टाल दिया। उनके लिए यह विदेश यात्रा केवल हॉकी मैच नहीं, अपितु एक सैन्य अभियान था, जहां उन्हें शत्रु को पछाड़ कर ही आना था। मोर्चे पर जाने वाले जवान कभी अपनी सुविधाओं या विलासिता की परवाह नहीं करते। इसी भाव के साथ ध्यानचंद विदेश जाने को तैयार हो गए। ऐसा पहली बार हो रहा था कि कोई भारतीय हॉकी टीम विदेशी दौरे पर जा रही थी। 20-25 दिन की समुद्री यात्रा के बाद वे मई के आरंभ में न्यूजीलैंड जा पहुंचे। प्रत्येक खिलाड़ी ने अपनी यात्रा का भरपूर आनंद लिया। वे अपने देश का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। उनकी टीम जहां भी गई, लोगों ने बड़े ही स्नेह से स्वागत सत्कार किया। खिलाड़ियों को इस बात का पूरा भान था कि उन्हें अपने देश का नाम अच्छा प्रभाव छोड़ना है, एक अच्छी छवि बनाकर ही लौटना है। ध्यानचंद ने उन मैचों के दौरान उल्लेखनीय प्रदर्शन किया। भारतीय हॉकी टीम ने 21 मैच खेले, जिनमें से उन्हें 18 मैचों में विजय प्राप्त हुई। भारतीय खिलाड़ियों ने एक गोल दागे। ध्यानचंद ने 100 गोल किए और उन्हें एक लोकप्रिय हॉकी खिलाड़ी बनने में देर नहीं लगी। भारतीय टीम को कई समारोह व दावतों में निमंत्रित किया गया। वहां उनका इस तरह स्वागत किया गया मानो वे कोई बड़ी हस्ती हो। ध्यानचंद भी उस यात्रा में मिले अनेक व्यक्तियों और उनके स्नेहिल स्वभाव को आजीवन नहीं भूले। वे बाद के वर्षों में भी प्रायः उनके विषय में बातें करते थे। न्यूजीलैंड यात्रा के संस्मरण लिखते हुए ध्यानचंद कहते हैं कि वहां उन्हें न्यूजीलैंड के साथ हुए एक मैच में पराजय का मुंह देखना पड़ा। यह दूसरा मैच था और पहले मैच की जीत के बाद मिली हार का स्वाद बेहद कड़वा था। मैदान की दशा अच्छी नहीं थी, किंतु भारतीय खिलाड़ियों ने इसे अपनी पराजय का कारण न मानते हुए यह स्वीकार की दूसरी टीम ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था। पूरी टीम पर थकान का गहरा असर था और उस शाम की पराजय के बाद वे लोग रात को उनके सम्मान में दिए जा रहे रात्रि भोज में भी नहीं जा सके।
ध्यानचंद ने अनुमान लगाया कि संभवतः दूसरे पक्ष ने उनके सामर्थ्य को जान लिया था। उसने उनके खेल की कमजोरियों को ही अपनी ताकत बनाया था। इसी दौरान उनकी भेंट न्यूजीलैंड टीम के कप्तान नॉर्मन जैकबसन से हुई। ध्यानचंद उनके खेल तथा व्यक्तित्व से विशेष रूप से प्रभावित हुए। विदेशियों ने भी उनके शानदार खेल प्रदर्शन को पूरा मान दिया और भारतीय हॉकी टीम के खिलाड़ी चारों ओर छा गए। भारत में भी समाचार पत्रों के माध्यम से लोगों को अपनी भारतीय टीम के सारे समाचार ज्ञात हो रहे थे। वे लोग अपने खिलाड़ियों को मिल रही वाहवाही से बेहद प्रसन्न थे और उनके वापस लौटने की राह देख रहे थे। भारतीय हॉकी टीम के खिलाड़ी दूसरे देशों में ऐसी छाप छोड़कर आए जो हमेशा हमेशा के लिए वहां के लोगों के हृदयों पर अंकित हो गई। उनमें ध्यानचंद जी का नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय था। करीब 50 वर्ष बाद जब ध्यानचंद के पुत्र अशोक कुमार न्यूजीलैंड गए तो वहां के हॉकी क्लबों में उन्हें अपने पिता की तस्वीरें देखने को मिली, जो सन 1926 के दौरे के समय उतारी गई थी। दरअसल उस दौरे में ध्यानचंद जी ने खेल प्रेमियों को अपना दीवाना बना लिया था। लोग उनका नाम सुनकर दूर दराज के इलाकों से हॉकी मैच देखने आते थे। वहां के समाचार पत्रों ने रातों रात ध्यानचंद का नाम लोगों के लिए परिचित बना दिया था। अशोक कुमार जी को वहां एक व्यक्ति मिला। उसने टूटी हुई हॉकी का टुकड़ा दिखाते हुए कहा कि यह ध्यानचंद की टूटी हॉकी का टुकड़ा है। पहले तो अशोक कुछ समझे नहीं, फिर उस व्यक्ति ने विस्तार से बताते हुए कहा कि जब ध्यानचंद जी मैदान में हॉकी से खेल रहे थे तो मैदान में ही उनकी हॉकी टूट गई थी। वे तो उसी समय दूसरी हॉकी लेकर खेलने लगे, किंतु वहां उपस्थित खेल प्रेमियों ने उनकी हॉकी के वे टुकड़े आपस में बांट लिए थे। वह व्यक्ति उन्हें वही टुकड़ा दिखाकर हॉकी के महान जादूगर ध्यानचंद के प्रति अपना प्रेम प्रकट कर रहा था। तीन, उज्जवल भविष्य की ओर। न्यूजीलैंड दौरे से वापसी के बाद ध्यानचंद जी ने पाया कि उनकी गिनती हॉकी के बेहतरीन खिलाड़ियों में की जाने लगी थी। इस दौरे से उन्हें प्रेरणा प्राप्त हुई और उन्होंने स्वयं से वादा किया कि वे कभी अपनी ओर से खेल के प्रति किसी भी तरह की ढील या लापरवाही नहीं आने देंगे। परिस्थितियां चाहे जैसे भी हो, वे खेल का निरंतर अभ्यास जारी रखेंगे। जब वे अपनी ड्यूटी पर पहुंचे तो सहकर्मियों व उच्च अधिकारियों ने उनका भावभीना स्वागत किया। ध्यानचंद जी भावुक हो उठे। सभी साथियों ने उनके बेहतर एवं उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी और यही उन्हें पता चला कि वे लांस नायक बना दिए गए थे।
विदेशी दौरे में मिली आशातीत सफलता और फिर वहाँ से लौटते ही पदोन्नति। ध्यानचंद ने ईश्वर को धन्यवाद दिया और कड़े परिश्रम व लगन के साथ अभ्यास करने के संकल्प को मन ही मन दोहराया। भारतीय Hockey संघ का आरंभ हो चुका था और सभी उसके आने वाले कल की सुखद कल्पना कर रहे थे। ध्यानचंद प्रायः अपनी प्रशंसा सुनकर सकुचा जाते। वे उन लोगों में से नहीं थे जो दूसरों के बीच आकर्षण का केंद्र बिंदु बने रहने के लिए किसी भी सीमा तक चले जाते हैं। वे फिर से अपनी सैनिक जीवन में रम चुके थे। इसके साथ ही Hockey का अभ्यास भी जारी था। खिलाड़ी चाहे कितना भी महान क्यों न हो जाए, खेल का निरंतर अभ्यास ही उसे उसके स्थान पर बनाए रखने में सहायक होता है। सेना में Hockey के खेल के लिए अवकाश पर गए जवान लौटे तो उनके लिए काम का बोझ भी प्रतीक्षा कर रहा था। उन्हें पहले से कहीं अधिक काम करना पड़ता था, मानो उनसे छूटे हुए काम की पूर्ति कराई जा रही हो। विदेशी दौरे की लंबी छुट्टियों के कारण घर जाने के लिए भी इतनी जल्दी छुट्टी नहीं मिल सकती थी। इस तरह अपने परिजनों से दूर कड़े परिश्रम के बीच खेल के अभ्यास को ही अपना आत्मीय मानने से ही ध्यानचंद के हृदय को सांत्वना मिलती थी। कई बार वे स्वयं को बहुत अकेला महसूस करते, तब वे Hockey स्टिक उठाकर मैदान की ओर निकल जाते। उनके साथी अक्सर रात के समय मैदान में Hockey और गेंद के टकराने की आवाजें सुनते। संभवतः ध्यानचंद का यह अभ्यास ही उनके आने वाले Hockey करियर को और सुदृढ़ बनाने की नींव रख रहा था। एक बार फिर से लोगों में चर्चा होने लगी कि शायद Hockey को ओलंपिक खेलों में शामिल किया जाएगा। सन 1920 में एंटरवेप के खेलों में Hockey को स्थान दिया गया था। उसके बाद जब सन 1924 में पेरिस में ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ तो Hockey को उसमें शामिल किया गया था। अब सन 1928 के ओलंपिक एम्स्टर्डम में होने जा रहे थे। Hockey की निरंतर हो रही प्रगति ने इस संभावना को बढ़ा दिया था कि Hockey को भी ओलंपिक में जगह दी जाएगी। भारतीय Hockey संघ अपनी ओर से पूरा प्रयत्न कर रहा था कि यह संभव हो सके। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी को मनाने के भरसक प्रयास किए जा रहे थे। पहले तो ध्यानचंद जी ने अपने स्वभाववश इस ओर इतना ध्यान नहीं दिया, किंतु जब बातों के सिरे और लोगों की आशाओं के संकेत उनकी ओर होने लगे तो उन्होंने भी गंभीरतापूर्वक सोचना आरंभ किया। उनके मन में कुछ संशय था। सबसे पहला संशय तो यही थी कि क्या उनके जैसे सेना के एक लांस नायक को टीम में जगह दी जाएगी। दूसरा संशय यह था कि क्या उनका परिवार इस दूसरे विदेशी दौरे को प्रोत्साहित करेगा।
तीसरा संशय यह था कि क्या वे अपने देश और देशवासियों की अपेक्षाओं पर खरे उतर सकेंगे। इस तरह वे नाना संशयों से घिरे थे। यद्यपि Hockey को ओलंपिक में हिस्सा लेने के लिए अनुमति मिल गई, परंतु यह प्रक्रिया इतनी आसान भी नहीं रही थी, क्योंकि अभी तक आयोजित Hockey ओलंपिक टूर्नामेंटों में इंग्लैंड की ही जीत हुई थी और ब्रिटेन इस बात के लिए सहमत नहीं था कि उसका उपनिवेश भारत Hockey में हिस्सा ले। किंतु जब अपीलें बढ़ने लगी तो उसे भी इस निर्णय पर अपनी मोहर लगानी पड़ी। केवल अनुमति मिलना ही पर्याप्त नहीं था, अभी तो जैसे काम की शुरुआत भर हुई थी। Hockey संघ के सामने समस्या थी कि टीम में कैसे लोगों का चयन किया जाए, उनके चयन के लिए कौन सी विधि अपनाई जाए तथा यह कार्य किस स्थान पर संपन्न हो। भारतीय Hockey संघ ने निर्णय लिया कि वे भारतीय खिलाड़ियों के चयन के लिए कलकत्ता में परीक्षण मैच करवाएँगे। जब इतनी बात ध्यानचंद जी को पता चली तो जैसे उनके संदेह स्वयं ही तिरोहित होने लगे। वे इस विषय में आश्वस्त थे कि भले ही भारत के सामाजिक व राजनीतिक जीवन को अंग्रेजों ने बुरी तरह से प्रभावित किया हो, किंतु वे खिलाड़ियों के चयन के मामले में किसी तरह के पक्षपात को प्रोत्साहन नहीं देंगे। उन दिनों भारतीय Hockey संघ में अधिकतर सैनिक अधिकारी ही शामिल थे। इस तथ्य पर भी सबको पूरा भरोसा था कि लांस नायक ध्यानचंद को परीक्षण मैच खेलने व ओलंपिक में जाने का अवसर अवश्य दिया जाएगा। कलकत्ता शहर के खेल प्रेमियों से कौन परिचित नहीं है। यहाँ तक कि ध्यानचंद आने वाले वर्षों में भी इस शहर के नागरिकों के लिए अपना आभार प्रकट करना नहीं भूलते थे। उस समय भारतीय Hockey संघ के पास इतना धन नहीं था कि विदेशी दौरा संभव हो पाता। भारतीय Hockey संघ को पूरा विश्वास था कि कलकत्ता में मैचों का पूरा प्रोत्साहन मिलेगा और वे धन का उचित प्रबंध भी कर पाएँगे। भारत की प्रथम राष्ट्रीय टीम के चयन के लिए अलग-अलग प्रांतों से खिलाड़ी चुने गए। ध्यानचंद को संयुक्त प्रांत की ओर से खेलने के लिए कहा गया। उन लोगों को पूरा विश्वास था कि इस खिलाड़ी को अपने साथ शामिल करने पर जीत का सेहरा अपने ही सिर पर बंधेगा, और ऐसा ही हुआ भी। टीम ने अपने प्रदेश के लिए राष्ट्रीय चैंपियन का खिताब पाया। पूरा मैदान हर्षोल्लास से गूंज उठा। टीम तीन दिन तक लगातार खेली, परंतु उन लोगों के चेहरे पर शिकन तक नहीं आई थी। विजयश्री ने सबकी थकान हर ली थी।
एक टीम भी चुन ली गई, किंतु विदेशी दौरे के लिए धन की समस्या अभी भी पूरी तरह से हल नहीं हुई थी। नौबत यहाँ तक आ गई थी कि संघ के पास केवल 11 खिलाड़ियों को भेजने के लिए आवश्यक धनराशि ही एकत्रित हो सकी थी। बाकी दो खिलाड़ियों को नहीं भेजा जा सकता था। इस अवसर पर एक बार फिर बंगाल Hockey संघ की सहायता काम आई। उसने बाकी दो खिलाड़ियों को भेजने की व्यवस्था कर दी। इस प्रकार राह की बाधाएँ हटती जा रही थी। ध्यानचंद की टीम की जीत की खबर पाकर परिवार में खुशी की लहर दौड़ गई। इसके साथ ही उन्होंने यह भी समाचार सुनाया कि वे विदेश जाने वाली टीम के लिए चुन लिए गए हैं। एक साधारण मध्यम वर्गीय परिवार में विदेश गमन का समाचार किसी उत्सव से कम नहीं होता। खुशी के आंसुओं और मुस्कानों के बीच सभी द्रवित हो उठते हैं। ध्यानचंद के घर में भी ऐसा ही कुछ माहौल था। यद्यपि इस बार भी विदेश यात्रा के लिए आवश्यक सामान जुटाने की समस्या जो की त्यों थी, परंतु परिवारजन को अपने सपूत पर पूरा भरोसा था। वे जानते थे कि ध्यानचंद भारतीय Hockey का नाम विदेशों में ऊँचा करने के लिए अपनी ओर से कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। चार। एम्स्टर्डम ओलंपिक। एक नया इतिहास। एम्स्टर्डम ओलंपिक में पहली बार भारतीय Hockey टीम को भेजते समय किसी ने कल्पना तक नहीं की थी कि यह टीम विश्व Hockey खेल के इतिहास में एक स्वर्णिम अध्याय जोड़ने जा रही है। एक नया इतिहास रचने की तैयारी पूरी हो चली है। ध्यानचंद जी के परिवार में उल्लास का वातावरण था। इस दौरान उनके छोटे भाई रूपसिंह ने भी मन ही मन उन्हें अपना आदर्श मान लिया था। वह भी स्वप्न देखने लगा था कि एक दिन अपने बड़े भाई के साथ Hockey खेलने विदेश अवश्य जाएगा। ध्यानचंद अपनी टीम के साथ 10 मार्च 1928 को केसर ए हिंद नामक जलयान पर सवार हुए। उनकी टीम में Allen, Rock, Hammond, Goodsir, Cullen, Kher Singh, Pinniger, Getley, Firoz Khan, K R A Notice, Martivance, Seaman तथा शौकत अली शामिल थे। भारतीय टीम को अपनी शुभकामनाएँ देने के लिए केवल तीन सज्जन ही वहाँ आए थे। भारतीय Hockey संघ के अध्यक्ष बर्न मर्डॉक, सी एस भट्टाचार्य तथा सी ई न्यूहैम। मेजर मर्डोक के अथक प्रयासों के द्वारा ही Hockey टीम को ओलंपिक में जाने का अवसर मिला था। केवल उन तीन व्यक्तियों ने श्रीमान रोजर के संरक्षण में जा रही टीम को जीतकर लौटने के लिए प्रोत्साहित किया। भले ही कोई और न आया हो, परंतु खिलाड़ियों के हौसले बुलंद थे।
सभी खिलाड़ियों ने मार्ग में आने वाले सभी प्रमुख स्थलों को देखने का आनंद लिया। शीतलहर चलने लगी और ध्यानचंद के अनेक साथी समुद्री यात्रा के कारण बीमार पड़ गए। प्रायः लंबे व खराब समुद्री सफ़र के दौरान मन को हताशा घेर लेती है। उनके कुछ साथियों ने कुछ ऐसा ही महसूस किया, किंतु सभी एक दूसरे के साथ थे। भारत के अलग अलग हिस्सों से गए वे खिलाड़ी मानो एक ही परिवार के सदस्य बन गए थे। वे 30 मार्च 1928 को तिलवरी बंदरगाह पर पहुँचे। वह सुबह कोहरे और शीतलहर से भरपूर थी। बंबई की तरह लंदन में भी टीम के स्वागत के लिए कोई न था। वे लोग अपने आप को यथासंभव गर्म कपड़ों में लपेटकर जहाज़ से उतरे। उनमें से कईयों ने तो अपने कंबल को ही लपेट लिया था। उनके लिए लंदन की सर्दी कुछ कम न थी। कुछ अधिकारियों से औपचारिक परिचय के बाद टीम आगे बढ़ी, परंतु वहाँ प्रेस की ओर से कोई नहीं आया था। एक अधिकारी ने ध्यानचंद से हाथ मिलाते हुए कहा, आपका स्वागत है। हमने आपके खेल के बारे में काफ़ी कुछ सुन रखा है। वे अपनी इस प्रशंसा का क्या प्रत्युत्तर देते, इसीलिए छोटी सी मुस्कान देकर सकुचा गए। दूसरे अधिकारी ने कहा, आप लोग यहाँ ग्यारह मैच खेलेंगे। इस तरह आप लोगों को यूरोपियन Hockey को जानने व समझने का अवसर मिलेगा। आपको यहाँ के Hockey मैदानों की दशा का अनुमान हो जाएगा। पहले अधिकारी ने मुस्कुराते हुए कहा, सबसे बड़ी बात तो यह होगी कि आप इन खेलों के दौरान एक दूसरे को अच्छी तरह समझ सकेंगे, जिससे टीम को मजबूती मिलेगी। बेशक वे बिल्कुल उचित कह रहे थे। खेल भले ही प्रतिस्पर्धी भाव से खेले जाते हैं, किंतु वे संबंधों को परस्पर सौहार्द व घनिष्ठ बनाने में अहम भूमिका निभाते हैं। सभी खिलाड़ी पहली बार इंग्लैंड गए थे, इसीलिए सबका उत्साह देखते ही बनता था। वे लोग विदेश के सभी पर्यटन स्थलों एवं उन स्थानों को विशेष रूप से देखना चाहते थे, जिनके विषय में उन लोगों ने केवल किताबों में ही पढ़ा था। जो स्थान केवल चित्र में देखे हो, उन्हें अपनी आँखों के आगे सजीव रूप में देखने का रोमांच ही निराला होता है। ध्यानचंद को वेस्ट एंड और भूमिगत रेल तंत्र बहुत पसंद आए। वे टीम लंबी समुद्री यात्रा से आई थी, इसीलिए उन लोगों को मैदान में अभ्यास का अवसर नहीं मिल सका था। इंग्लैंड में कई अभ्यास मैच होने थे। उन्हीं में से एक मैच के दौरान भारतीय टीम को ऐसा सबक मिला जो स्वयं ध्यानचंद जी के शब्दों में अनूठा था।
एक बार जब वे सभी मैच के लिए स्टेडियम पहुँचे तो वे मैदान में अपनी Hockey किट लाने के लिए किसी माली या बॉय को पुकारने लगे। उन लोगों को पुकारने पर भी कोई नहीं आया तो उन्हें सामने से एक दूसरी टीम आती दिखाई दी। उन लोगों ने अपने अपने हाथों में अपनी किट उठा रखी थी। वे बड़े ही सहज भाव से अपना सामान ले चले जा रहे थे, जिसे देखकर साफ़ पता चलता था कि उन्हें अपनी किट उठाने के लिए किसी तरह की सहायता की आवश्यकता नहीं थी। भारतीय खिलाड़ियों को भी यह बात समझ आ गई कि भले ही खिलाड़ी छोटा हो या बड़ा, युवा हो या अनुभवी, प्रत्येक व्यक्ति अपनी खेलने की किट स्वयं उठाता है। वह एक ऐसा सबक था जिसे वे लोग कभी नहीं भूले। इस बार खिलाड़ियों के आँखों में बड़े रंगीन सपने थे, पर वे यह भी जानते थे कि सपने सच करने के लिए कड़ी मेहनत, लगन और विश्वास की आवश्यकता होती है। अभ्यास मैचों में उन्होंने अपने हुनर को मांझने का भरसक प्रयत्न किया। इस दौरान ब्रिटिश प्रेस ने भारतीय टीम पर कोई खास ध्यान नहीं दिया। उन लोगों ने जो मैच खेले, उनमें लोगों की उपस्थिति बहुत अधिक नहीं थी। इंग्लैंड के सर्वोत्तम Hockey महोत्सव फोकस्टोन में भी भाग लेने का अवसर मिला। वे महोत्सव 31 मार्च से 21 अप्रैल तक मनाया गया। उसमें आने वाले दर्शकों की संख्या भी अधिक थी। उस मैच में मेजबानों ने अपनी सबसे सशक्त टीम ब्रिटेन की राष्ट्रीय टीम को मैदान में उतारा। उसमें नौ अंतरराष्ट्रीय खिलाड़ी भी सम्मिलित थे। हज़ारों दर्शक अपनी टीम का उत्साह बढ़ाने के लिए आ पहुँचे थे। जब उन्होंने देखा कि किस तरह भारतीय Hockey टीम के खिलाड़ी ध्यानचंद उनके खिलाड़ियों को नाको चने चबवा रहे थे, तो वे हतप्रभ रह गए। उस समय तक ब्रिटिश ही Hockey चैंपियन माने जाते थे, परंतु आज भारतीय टीम ने उन्हें उनका वास्तविक स्थान दिखा दिया था। उनके उच्च अधिकारी बहुत ही शर्मिंदा व मायूस थे और उन्हें लगने लगा था कि उनकी टीम को ओलंपिक खेलने के लिए जाना ही नहीं चाहिए। अंग्रेज़ खिलाड़ियों के चेहरे शर्म से नीचे झुके हुए थे और हमारे भारतीय खिलाड़ियों ने उन आलोचकों के मुँह भी बंद कर दिए थे जो अपनी टीम को विदेशों में भेजने के पक्ष में ही नहीं थे। उन्हें लगता था कि हमारे Hockey खिलाड़ियों में इतना दम नहीं कि वे विदेशों में जाकर अपनी प्रतिभा का लोहा मनवा सके।
पाँच, उन्नीस सौ अट्ठाईस, स्वर्णिम कीर्ति। ध्यानचंद जी ने अपनी प्रतिभा के बल पर अंग्रेज़ों को दिखा दिया था कि भले ही उन्होंने भारतीयों को अपना गुलाम बनाकर रखा हो, परंतु Hockey के खेल में भारतीय उनसे कहीं आगे है और उनके इस स्वाभिमान को डिगाने की ताकत किसी में नहीं थी। भारतीय टीम 14 अप्रैल 1928 को एम्स्टर्डम पहुँची। डच निवासियों ने मैत्रीपूर्ण रवैया अपनाया। ध्यानचंद जी के लिए जीवन में यह घटना बहुत ही महत्व रखती थी। उन्होंने स्वयं को हर तरह की गतिविधि से दूर कर लिया ताकि आगामी खेलों के लिए अपनी एकाग्रता की शक्ति को बढ़ा सके। टीम ने पहले तीन दिन होटल में विश्राम किया। इस बार ओलंपिक में नौ देश भाग ले रहे थे। Bharat, Germany, Holland, Belgium, Australia, Denmark, France, Switzerland व स्पेन। उन्हें दो पूलों में विभाजित किया गया था और विजेता पूल को स्वर्ण पदक दिया जाना था। उन ओलंपिक खेलों में पहली बार महिला खिलाड़ियों ने भी ट्रैक व फ़ील्ड प्रतिस्पर्धाओं में हिस्सा लिया। उन खेलों के लिए एक नया तथा विशाल स्टेडियम तैयार किया गया था, जिसमें लगभग चालीस हज़ार दर्शकों को बैठने का प्रबंध था। उन्होंने तीन हज़ार खिलाड़ियों का भावभीना स्वागत किया। फोकस्टोन महोत्सव की पराजय इंग्लैंड के लिए किसी करारे झटके से कम नहीं थी। उस दिन उनके उच्च अधिकारियों ने अपने खिलाड़ियों को मुँह झुकाए मैदान से बाहर जाते देखकर जो निर्णय लिया था, वे अंत तक उसी पर कायम रहे। उन ओलंपिक खेलों में इंग्लैंड ने अपनी टीम ही नहीं उतारी। संभवतः वे इतने बड़े स्तर पर भारतीयों के हाथों पराजय का दंश सह न पाते। ओलंपिक का स्वर्ण पदक पाने की अदम्य इच्छा के साथ मैदान में उतरे भारतीय खिलाड़ियों को 17 मई को अपना जौहर दिखाने का अवसर मिला। उन्हें उस दिन ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध खेलना था। मौसम बड़ा ही सुहाना था। भारतीय खिलाड़ी पूरी तरह से अपने रंग में थे। उनके लिए यह खेल कोई बहुत कठिन नहीं रहा। विपक्षी टीम को छह गोलों से पराजित कर दिया गया, जिसमें से चार गोल तो ध्यानचंद ने ही किए थे। बाकी दो गोल गेटले तथा शौकत अली के हाथों हुए। हज़ारों मील की लंबी यात्रा के बाद भारतीय खिलाड़ी जो दिखाने गए थे, वह प्रतिभा दिखाने का सही वक्त आ गया था।
18 मई को होने वाला अगला मैच बेल्जियम के साथ था। उस मैच में भारतीय टीम ने कुछ बदलाव किए और बेल्जियम को नौ गोलों से हरा दिया। अब तक स्टेडियम में आने वाले दर्शक भारतीय खिलाड़ियों की फुर्ती व खेल प्रतिभा का लोहा मान चुके थे। पहले ही मैच में भारतीय टीम ने विपक्षी टीम को छह गोलों से हराया, जिसमें से चार गोल ध्यानचंद ने किए थे। सबका ध्यान उनकी ओर जाना स्वाभाविक ही था। कहते हैं, सूर्य के प्रखर आलोक को कोई छिपा नहीं सकता। स्वयं सूर्य भी चाहे तो भी उसका आलोक महिमा मंडित हुए बिना नहीं रहता है। पूरे स्टेडियम में चारों ओर उनका ही नाम गूंज रहा था। Hockey प्रेमी एक ऐसे खिलाड़ी को अपने सामने खेलता देखकर धन्य हो गए थे, जिसके लिए यह खेल केवल एक खेल नहीं, अपितु जीवन पर्यंत चलने वाली एक साधना थी, एक पूजा थी, एक अनुष्ठान था, जिसको उन्होंने अपना सारा जीवन अर्पित किया था। भारतीय टीम ने 20 मई को डेनमार्क के साथ अपना मैच खेला। डेनिश गोलकीपर ने अपनी हर तिकड़म लगाते हुए ध्यानचंद को गोल करने से रोका, परंतु उस आंधी को रोक पाना उसके वश में भी कहा था। भारत ने डेनमार्क को शून्य के मुकाबले पाँच गोल से पराजित किया। लगातार हुए इन तीन मैचों में भारत के विरुद्ध कोई गोल नहीं कर सका। 22 मई को सेमीफाइनल हुआ, जो कि स्विट्जरलैंड के खिलाफ खेला गया। भारत ने दूसरी टीम को शून्य के मुकाबले छह गोल से पराजित किया। सभी दर्शक भारतीय खिलाड़ियों की इस प्रतिभा को देखकर दंग थे। भारतीय खिलाड़ी पूरे दकमक के साथ फाइनल मैच तक आ पहुँचे थे। सबको इस बात की हैरानी थी कि कोई भी दूसरी Hockey टीम उनके खिलाफ अभी तक एक गोल भी नहीं दाग सकी थी। सेमीफाइनल ने स्विट्जरलैंड को धूल चटाने के बाद भारत को फाइनल में हॉलैंड से दो दो हाथ करने थे। दर्शक दीर्घा से बाहर निकल रहे लोगों के बीच कुछ ऐसा वार्तालाप हो रहा था। आपको क्या लगता है, इस बार फाइनल में कौन सी टीम जीतेगी? एक युवक ने पूछा। दूसरे ने हाथ मिलाते हुए कहा, इतना सब देखने के बाद भी आप अनुमान नहीं लगा पा रहे। यहाँ भारत के सिवा किसी देश में इतना दम दिखाई दे रहा है जो ओलंपिक का स्वर्ण पदक ले जा सके? हाँ, यह तो आपने सही कहा। उनके गोली रिचर्ड एलिन हो या फिर सेंटर फॉरवर्ड ध्यानचंद, इन दोनों से पार पाना किसी के वश की बात नहीं है। बिल्कुल सही कहा आपने। ध्यानचंद को तो Hockey ka jadugar कहना चाहिए।
ऐसा लगता है कि Hockey उनके इशारों पर नाचती है। एक और संभ्रांत महिला ने अपनी राय दी। इधर लोग अपने अपने कमरों में बैठे अपने अनुमान लगा रहे थे और सबकी बातों का सार यही निकल रहा था कि भारत और हॉलैंड के फाइनल मुकाबले में बेशक भारत ही बाजी मारेगा। उधर भारतीय खेमे में हालात ही कुछ और थे। कई बार परिस्थितियाँ व्यक्ति के उत्साह व उमंग पर पानी फेर देती है। अब तक भारतीय खिलाड़ी बहुत अच्छी फॉर्म में रहे और अपना सिक्का जमाया, पर फाइनल तक आते आते हालात कुछ बदल से गए थे। कुछ वर्ष बाद ध्यानचंद ने स्वयं ही मैच से एक दिन पहले की अपनी मनोदशा का वर्णन किया था। उन्होंने बताया कि भारतीय Hockey इतिहास की यह स्वर्णिम कीर्ति इतनी सरलता से उन लोगों के हाथ नहीं आई थी। इससे पहले खेले गए पाँचों मैच अद्भुत रहे। विदेशियों ने खुले दिल से स्वीकार किया कि भारतीय Hockey टीम सब पर भारी रही थी। स्वयं ध्यानचंद जी को भी भूरी भूरी प्रशंसा प्राप्त हुई। परंतु अभी विश्व चैंपियन बनने से पूर्व कुछ और बाधाएँ पार करना शेष था। उस मैच के लिए जयपाल सिंह उपलब्ध नहीं थे। टीम के कई सशक्त खिलाड़ी बीमारी की चपेट में थे। फिरोज खान, शौकत अली तथा खेर सिंह बीमार होने के कारण खेलने में अक्षम थे। इतना ही नहीं, स्वयं ध्यानचंद भी बीमार थे। उन्हें तो बहुत तेज बुखार आया था। टीम मैनेजर अच्छी तरह देख सकते थे कि उस दिन टीम के पास धुरंधर खिलाड़ी नहीं थे, पर खेलना तो था ही। उन्होंने ध्यानचंद से कहा, ध्यानचंद, मैं जानता हूँ कि तुम्हें कल से तेज बुखार है। जान है तो जहान है। यदि तुम चाहो तो कल का मैच मत खेलो। हमें पहले अपने स्वास्थ्य की रक्षा करनी चाहिए। इस बुखार व दुर्बलता के साथ तुम अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन नहीं कर सकोगे। ध्यानचंद ने कहा, सर, मैं एक सिपाही हूँ और एक जवान का सबसे पहला कर्तव्य होता है कि वह अपने देश की मान मर्यादा की रक्षा करे। आज भले ही हम युद्ध के मैदान में नहीं है, परंतु मेरे देश की प्रतिष्ठा दांव पर लगी है। हमें खेल के मैदान में भारत का वर्चस्व स्थापित करना है। मेरे पास तो इसके सिवा कोई विकल्प है ही नहीं कि मैं खेलने के लिए मैदान में उतरूं।
आज चाहे जीत हो या हार, मैं शारीरिक दुर्बलता के बावजूद अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन करूँगा। अपने देश का नाम विदेशों में उज्जवल करने के ऐसे सुनहरे अवसर जीवन में बार बार नहीं मिलने वाले। ध्यानचंद जी के चेहरे की दृढ़ता व शब्दों ने टीम मैनेजर को भी उत्साहित कर दिया। वे बोले, तो ठीक है जवानों, Hockey के मैदान में उतरो। आज के लिए तुम्हारा नारा है, करो या मरो। ध्यानचंद मैदान में आते ही भूल गए कि उन्हें बुखार है और आज टीम के श्रेष्ठ खिलाड़ियों में से कोई भी उनके साथ नहीं है। उन्होंने किसी भी तरह की नकारात्मकता या दुर्बलता को अपने मन पर हावी नहीं होने दिया। कहते हैं कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। आज उन्हें अपने मन को जिताना था। पंख भले ही झुलस गए थे, पर उनके हौसलों को उड़ान भरनी थी। उस दिन स्टेडियम में करीब पचास हजार दर्शक उपस्थित थे। भारत ने उच्च स्तरीय खेल का प्रदर्शन किया। खिलाड़ियों की फुर्ती, टीम वर्क व पूरे सामंजस्य के साथ तकनीकें लागू करने की समझ देखते ही बन रही थी। भारत ने हॉलैंड को तीन तथा ज़ीरो से हरा दिया। उसमें से दो गोल ध्यानचंद ने किए थे। 26 मई 1928 को पूरे विश्व ने Hockey के मामले में भारत को सिरमौरा माना। भारतीय Hockey टीम विश्व चैंपियन बनी। इस ओलंपिक में गोल रक्षक एलन भी कीर्तिमान स्थापित करने में सफल रहे। उन्होंने अपने विरुद्ध खेले गए पाँचों मैचों में से एक में भी गोल नहीं होने दिया। ओलंपिक खेलों में भारतीय खिलाड़ियों द्वारा बने वे कीर्तिमान भारत के लिए किसी कीर्ति गाथा से कम नहीं थे। समाचार पत्रों ने भारतीय टीम की Hockey कलाकारी की प्रशंसा में पन्ने रंग दिए। विदेशी खिलाड़ियों ने भारतीय Hockey टीम के अनेक गुणों को सराहा और सार्वजनिक रूप से यह भी स्वीकार किया कि Hockey के क्षेत्र में भारत अतुलनीय है। एक पत्रकार ने भारत की इस विजय का वर्णन करते हुए लिखा, यह कोई Hockey का खेल नहीं, यह तो जैसे एक जादू था। दरअसल ध्यानचंद Hockey ke jadugar है। दूसरे समाचार पत्र ने लिखा, दरअसल यह बात इतना महत्व नहीं रखती कि ध्यानचंद ने कितने गोल किए। यह बात अधिक मायने रखती है कि उन्होंने वे गोल किए किस तरह। 29 मई को भारतीय टीम ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक प्राप्त कर अपने देश का नाम रोशन कर दिया।
टीम रोजर ने एम्स्टर्डम भ्रमण से वापसी पर Hockey संघ के लिए एक रिपोर्ट तैयार की, जिसके अंत में उन्होंने लिखा, भारतीय टीम का प्रदर्शन वाकई लाजवाब रहा। उन्होंने साबित कर दिया कि यदि कुछ विशेष गुणों को शामिल कर लिया जाए तो Hockey के खेल को भी महान बनाया जा सकता है, जैसे फुर्ती, तेज गति, तेज नजर, टीम वर्क व कुशल स्टिक वर्क तथा विपक्षी दल की रक्षण पंक्ति को नष्ट करने के लिए तीव्र आक्रमण। एक फर्स्ट क्लास Hockey जिस तरह खेली जानी चाहिए, भारतीय प्रदर्शन उसी का शानदार नमूना था। भारतीय खिलाड़ी तो इसी बात से अभिभूत थे कि अंततः अपने देश भारत का नाम रोशन करने के लिए अपनी ओर से कुछ कर सके। स्वयं ध्यानचंद जी के शब्दों में, इस खेल के बाद हॉलैंड में जो खातिरदारी हुई उसके बारे में मैं बता नहीं सकता। हम लोग तो जैसे उन लोगों के लिए हीरो बन गए थे। हमारे सम्मान में अनेक भोज दिए गए, अनेक गण्यमान्य व्यक्तियों से मिलने का सौभाग्य हमें प्राप्त हुआ। इसके विपरीत जब हम भारत लौटते हुए इंग्लैंड से होकर निकले तो उन्होंने हमारी तरफ कोई खास ध्यान नहीं दिया। लंदन में रहने वाली प्रवासी भारतीयों ने हमारे सम्मान में एक भोज का आयोजन किया। हमने लंदन में कुछ दिन व्यतीत किए और अपने देश भारत वापस लौट आए। जब भारतीय टीम वापसी के लिए रवाना हुई थी तो वे लोग नहीं जानते थे कि भारत किस तरह व्यग्रता से बाहें फैलाए अपने सपूतों के लौटने की प्रतीक्षा कर रहा था। सभी खिलाड़ियों के मन में यही बात थी कि जब वे गए थे तो केवल तीन अधिकारी उन्हें विदा करने आए थे। अब जब वे लौट रहे थे तो केवल वही लोग भारतीय बंदरगाह पर स्वागत करने के लिए होंगे। किसी दूसरे व्यक्ति को इससे क्या फर्क पड़ेगा कि भारतीय Hockey टीम ओलंपिक में स्वर्ण पदक लेकर लौटी है। परंतु यह भारतीय Hockey खिलाड़ियों का अनुमान गलत निकला। भारत पहुंचने पर उन लोगों का भावभीना स्वागत हुआ, मानो बंबई अपनी पहली भूल का सुधार करना चाहती हो। ओलंपिक विजेताओं का जैसा स्वागत होना चाहिए, उन लोगों के अभिनंदन के लिए भी वैसे ही प्रबंध किए गए थे। बंबई स्टेशन पर चारों ओर लोग ही लोग दिख रहे थे। बंबई के mayor doctor G V Deshmukh उनका नागरिक अभिनंदन करने आए थे। वहां दो अन्य राजनेताओं ने अपने खिलाड़ियों का स्वागत किया।
बंबई के महापौर स्वयं नहीं आ सके, इसलिए उन्होंने अपने प्रतिनिधि के हाथों बधाई संदेश भिजवाया। भारतीय खिलाड़ी भावुक हो उठे। उन्हें लगने लगा था कि विदेशों में जिस तरह वे अपने देश की शान बनाए रखने के लिए संकल्पबद्ध थे, आज उनका प्यारा देश भी उसी उमंग से उन्हें दुलार रहा था। पूरा बंबई शहर उस जाबाज टीम को देखना चाहता था, जो सुदूर विदेशों में भारतीय Hockey का झंडा गाड़ कर आई थी। दावतों और स्वागत समारोह की बाढ़ सी आ गई थी और ध्यानचंद जी आकर्षण के केंद्र बिंदु थे। एक दावत के दौरान एक व्यक्ति ने उनसे कहा, ध्यानचंद जी, कल ही मेरे भाई ने एक डच समाचार पत्र की कतरन भेजी है। उसमें लिखा है कि आपकी Hockey स्टिक किसी जादू की छड़ी की तरह काम करती है। उसकी मदद से आप बॉल को किसी भी दिशा में आसानी से ले जा सकते हैं। ध्यानचंद हंसने लगे और इस बातचीत के दौरान उन्होंने अतिथि दंपति को बताया कि उनकी Hockey स्टिक को लेकर तो लोगों में अक्सर बवाल मचा रहता है था। वे लोग उसे छूकर या किसी तरह उसे तोड़कर देखना चाहते थे कि उसमें कहीं गोंद तो नहीं लगी या कोई विशेष चुंबक तो नहीं लगाई जो गेंद को अपने से अलग होने ही नहीं देती। उस समय तो सबने इस बात को हँसी में उड़ा दिया, परंतु आने वाले वर्षों में भी ध्यानचंद जी के विषय में इस तरह की बातें उठती रही। दरअसल उनके अविश्वसनीय खेल प्रदर्शन को देखकर यह लगता ही नहीं था कि एक सामान्य व्यक्ति Hockey खेल रहा है। कहते हैं कि एक बार किसी अंग्रेज़ उच्च अधिकारी की पत्नी ने उन्हें Hockey के बदले अपनी बंद छतरी से खेलकर दिखाने को कहा था और उन्होंने उसे भी संभव कर दिखाया था। ध्यानचंद ने एक और घटना का हवाला देते हुए बताया था कि वे मध्यांतर के दौरान विपक्षी दल के किसी खिलाड़ी से बातचीत में मग्न थे तो उसकी पत्नी ने उन दोनों को बताए बिना ही उनकी Hockey स्टिक आपस में बदल ली। हमेशा की तरह ध्यानचंद गोल पर गोल करते चले गए। हालाँकि वे स्टिक को हाथ में लेते ही इतना तो जान गए थे कि उसे बदला गया है, परंतु उस परिवर्तन से उनके खेल पर कोई अंतर नहीं पड़ा था। उन दावतों में लोग उनके ऑटोग्राफ लेने के लिए भीड़ लगा लेते। ध्यानचंद इतनी प्रसिद्धि पाने के बाद भी नहीं बदले। वे अब भी एक शर्मीले युवक थे, जिसे अपनी Hockey के सिवा किसी और चीज़ की चाह नहीं थी।
भारतीय टीम ने बंबई से जाने से पहले पश्चिमी भारतीय Hockey संघ के साथ एक मैत्रीपूर्ण मैच खेला और उन्हें पराजित किया। भारत में Hockey का फैशन जोरों से चल पड़ा था और इसके लिए भारतीय Hockey टीम का योगदान भुलाया नहीं जा सकता था। ओलंपिक खेलों की धूम समाप्त होते ही सभी खिलाड़ी अपने अपने ठिकानों को लौट गए। ध्यानचंद भी पंजाब रेजिमेंट की अपनी बैरक में वापस आ गए। सेना में उनके साथी जवानों ने दिल खोलकर अपने हीरो का स्वागत किया। समय पाते ही सब उन्हें घेर कर बैठ जाते ताकि वे उन्हें विदेश यात्रा के किस्से सुना सके, अपने Hockey के खेल से जुड़े रोमांचक प्रसंग बता सके। किंतु ध्यानचंद बहुत ही संकोची प्रवृत्ति के थे। इतना मान सम्मान पाने पर भी उनमें लेश मात्र भी घमंड नहीं आया था। जहां सभी एक श्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में उनकी प्रशंसा करते, वही वे सकुचा कर पीछे हट जाते। संभवतः विनयी व्यक्ति की यही पहचान होती है। वे सदा अपनी प्रशंसा होने पर और भी विनम्र हो जाता है। फलों से लदे वृक्ष सदा धरती की ओर ही झुकते हैं। ध्यानचंद काउंटर फॉरवर्ड पोजीशन के लिए विख्यात हो गए थे। लोग जब उनसे जुड़े किस्से सुनते तो रोमांचित हो उठते। ध्यानचंद पंजाब Hockey टूर्नामेंट के साथ लंबे अरसे तक जुड़े रहे। उनकी प्रतिभा के आगे अच्छे अच्छे खिलाड़ी घुटने टेक देते और प्रायः खेल के दौरान उन्हें ही घेरने की योजनाएं बनाई जाती। कहते हैं कि एक बार वे रावलपिंडी में खेल रहे थे। विपक्षी दल के सेंटर हाफ ने अपना आपा खो दिया और उनकी नाक पर वार कर दिया। खेल उसी समय रोक दिया गया। ध्यानचंद की प्राथमिक चिकित्सा की गई। जब वे मैदान में वापस आए तो उनकी नाक पर बैंडेज लगी थी। वे उस व्यक्ति के पास गए और कहा, सावधानी से खेलो ताकि किसी को चोट न लगे। उस दिन उन्होंने छह गोल किए। उन्होंने अपने रोष को उस खिलाड़ी पर निकालने की बजाय अपने खेल प्रदर्शन से यह साबित कर दिया कि किसी भी तरह का दबाव उन्हें उनके खेल में अपना जौहर दिखाने से रोक नहीं सकता था। इसी दौरान जब ध्यानचंद अवकाश में अपने घर गए तो उन्हें पता चला कि उनके भाई रूप सिंह भी Hockey में रुचि लेने लगे हैं। वे भी अपने भाई ध्यानचंद के नक्शे कदम पर चलते हुए एक महान Hockey खिलाड़ी बनना चाहते थे। ध्यानचंद तो अनेक खिलाड़ियों के प्रेरणा स्रोत बन चुके थे। तब ऐसे में उनका अपना छोटा भाई भला इस प्रभाव से कैसे अछूता रह सकता था। यद्यपि ध्यानचंद जी को अपने भाई को कभी Hockey के गुर सिखाने का समय नहीं मिला, परंतु वे प्यार से उनकी कमियों को अवश्य ही बताते।
किसी भी खिलाड़ी को अपने खेल करियर में आगे बढ़ने के लिए वाहवाही से अधिक किसी ऐसे आलोचक की आवश्यकता होती है जो उसे उसकी भूलों से अवगत कराता रहे, ताकि वह उनमें सुधार करता रहे और अपने अभ्यास को और भी निखारता रहे। ध्यानचंद जी का परिवार झांसी में रहता था। उन्होंने वही झांसी हीरोज हॉकी क्लब की स्थापना की थी। जब भी वे अपने घर लौटते तो उस मैदान में लड़कों के साथ हॉकी खेलते। रूप सिंह ने भी खेल की शुरुआत वहीं से की। उनके नेतृत्व में उनकी टीम ने कई खिताब जीते। दिसंबर 1931 में उनकी टीम ने मानावदर राज्य के खिलाफ जीत हासिल की। तब कुरवई के नवाब साहब ने उन्हें खिल्लत देते हुए कहा कि उनके जैसे बड़े खिलाड़ी के आगे तो यह सम्मान भी बहुत ही छोटा था। छह 1932 लॉस एंजलिस। सन 1932 में लॉस एंजलिस में ओलंपिक होने जा रहे थे। हॉकी खिलाड़ियों के मन में असीम उत्साह था, परंतु हॉकी संघ दुविधा में था। उनकी समस्या आज भी वही थी जो चार वर्ष पहले रही थी। उनके पास अपने खिलाड़ियों को भेजने के लिए धनराशि का अभाव था। कारण भी अनेक थे। यह स्थान एम्स्टर्डम की तुलना में दुगनी दूरी पर था, इसीलिए किराए पर होने वाला व्यय भी अनुमानतः दुगना होने वाला था। दूसरे, अनेक उच्च अधिकारियों का मानना था कि भारतीय हॉकी संघ को अपनी टीम भेजनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि ओलंपिक हॉकी प्रतियोगिता में अनेक देश भाग ही नहीं ले रहे थे। वे हॉकी के लिए इतना धन व्यय करने की सहमति नहीं दे रहे थे। दरअसल हम उस समय की बात कर रहे हैं जिस समय लोग खेलों को इतनी गंभीरता से नहीं लेते थे। खिलाड़ी भले ही इसे अपने राष्ट्र की मान मर्यादा व प्रतिष्ठा का प्रश्न मानकर खेलते थे, परंतु देश व राजनेताओं की ओर से किसी प्रकार के प्रोत्साहन या सहायता की अपेक्षा नहीं की जा सकती थी। इसके लिए किसी को दोषी भी नहीं ठहराया जा सकता, क्योंकि देश काल की तत्कालीन परिस्थितियां ही बुद्धिजीवी वर्ग को उसके अनुसार निर्णय लेने के लिए बाध्य कर देती है। उन दिनों देश परतंत्र था, अंग्रेजों के साये में जी रहा था, इसीलिए देश का ध्यान उसकी स्वतंत्रता की ओर होना स्वाभाविक ही था। इस प्रकार प्राथमिकताओं में अंतर के कारण हॉकी संघ के समक्ष धन के अभाव की समस्या ज्यों की त्यों खड़ी थी।
कहते हैं कि जब कहीं से कोई सहायता मिलती न दिखे तो ईश्वर स्वयं किसी को माध्यम बनाकर प्रस्तुत कर देते हैं। इस बार भी भारतीय Hockey संघ के अध्यक्ष तथा रेलवे बोर्ड के उच्च अधिकारियों में से श्रीमान हेमेन आगे आए। उन्होंने धन के प्रबंधों को अपने हाथों में ले लिया। Hockey संघ के अवैतनिक सचिव पंकज गुप्ता ने उनको सहयोग देने का निश्चय किया। पूरी टीम को भेजने के लिए इतने धन की व्यवस्था करनी थी जो कहीं से मांगकर पूरी नहीं हो सकती थी। इसीलिए उन दोनों ने बैंक से ऋण लेने की योजना बनाई। यद्यपि यह सुनने में विचित्र सी बात थी, परंतु उन्हें पूरा विश्वास था कि कोई न कोई बैंक उन्हें ऋण अवश्य दे देगा। टीम बाद में अपने खेलों से प्राप्त धनराशि से इस ऋण को उतार सकती थी। उन्होंने बड़े ही दृढ़ संकल्प के साथ अपनी यह योजना अन्य व्यक्तियों के सामने रखी। सहयोग देने वाले की बजाय खिल्ली उड़ाने वाले ही अधिक मिले, परंतु उन्होंने हार नहीं मानी और अंततः एक बैंक से ऋण लेने में सफल हो गए। यहाँ हम विशेष रूप से पंजाब नेशनल बैंक का आभार प्रकट करना चाहते हैं, जिन्होंने Hockey संघ की उस दुविधा को समझा और खिलाड़ियों को भेजने के व्यय के लिए ऋण देने की हामी भर ली। उनकी उदारता वास्तव में प्रशंसनीय थी। इधर Hockey संघ अपने बल पर पैसा जुटाने में लगा था और उधर ध्यानचंद अपनी रेजिमेंट के कार्यों में व्यस्त थे। यद्यपि उन्हें समाचार पत्र आदि पढ़ने का समय नहीं मिलता था, परंतु अपने मित्रों, उच्च अधिकारियों तथा भाई के माध्यम से ताजा समाचार मिल ही जाते थे। दरअसल एक अंतर यह भी आ गया था कि वर्ष 1928 तक तो Hockey के अधिकतर निर्णय आर्मी स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड द्वारा ही लिए जाते थे, इसीलिए सब कुछ आसानी से पता चल जाता था। परंतु इस बार दृश्य बदल चुका था। नगरीय जीवन से परे कैंटोनमेंट एरिया में रहने के कारण कुछ भी पता नहीं चल पा पाता था। ध्यानचंद यह भी नहीं जानते थे कि उन्हें इस बार ओलंपिक में शामिल भी किया जाएगा या नहीं। जब उन्हें यह बात पता चली कि भारतीय Hockey संघ ने अपनी टीम भेजने का निर्णय ले लिया है, तो वे प्रसन्नता से झूम उठे। वे भी जानते थे ऐसा निर्णय लेने के बाद उसे व्यावहारिक तौर पर अमल में लाना सरल न था। इसीलिए जब उन्हें पंजाब नेशनल बैंक वाली बात पता चली तो उन्हें पूरा विश्वास हो गया कि अब टीम को फिर से विदेशों में जाकर अपने देश का नाम रोशन करने से कोई नहीं रोक सकता।
सेना में माना जा रहा था कि ध्यानचंद की प्रतिभा किसी परीक्षण की कायल नहीं रही थी, इसीलिए उन्हें बिना किसी औपचारिकता के प्रत्यक्ष रूप से टीम में चुने जाने का अवसर मिलना चाहिए था। यही कारण था कि जब ध्यानचंद को परीक्षण मैचों के लिए पंद्रह दिन की छुट्टी देने की बात आई तो रेजिमेंट के अधिकारियों ने इनकार कर दिया। हालाँकि ध्यानचंद भी जानते थे कि उन्हें बिना किसी औपचारिकता के शामिल कर लिया जाएगा, किंतु फिर भी वे भीतर ही भीतर इस बात को लेकर व्याकुलता का अनुभव कर रहे थे, क्योंकि उनके पिछले ओलंपिक खेलों के कई साथी दोबारा टीम का हिस्सा बनने के लिए जी तोड़ कोशिश कर रहे थे और उन्हें सफलता मिलती नहीं दिख रही थी। इधर पंजाब नेशनल बैंक से पैसा मिलने के बाद भी धनराशि पर्याप्त नहीं थी। अभी अंतरप्रांतीय हॉकी टूर्नामेंट करने वाले की आवश्यकता थी ताकि ओलंपिक यात्रा का खर्च निकाला जा सके। यह काम भी अपने आप में बहुत महत्व रखता था। पिछली बार की तरह इस बार भी बंगाल हॉकी संघ ने यह भार अपने सिर ले लिया। बंगाल ने ओलंपिक भ्रमण के लिए न केवल धनराशि दान में दी, बल्कि अंतरप्रांतीय टूर्नामेंट भी आयोजित करवाए। उनका यह सहयोग हॉकी संघ के इतिहास में उल्लेखनीय है। ध्यानचंद चाहते थे कि उन्हें भी कलकत्ता में हो रहे मैचों में खेलने का अवसर मिले, वे नई प्रतिभाओं से साक्षात्कार करें, परंतु वे तो एक दर्शक के तौर पर भी उनमें शामिल नहीं हो सके। उन्हें अखबारों की कतरनों से ही अपना मन बहलाना पड़ा। हॉकी टूर्नामेंटों में दस टीमों ने हिस्सा लिया और उसके बाद ओलंपिक जाने वाली टीम के चुनाव के लिए दो परीक्षण मैच करवाए गए। इन मैचों के बाद ओलंपिक जाने वाले खिलाड़ियों के नामों की घोषणा कर दी गई। ध्यानचंद को समाचार पत्र में प्रकाशित खिलाड़ियों की सूची में अपना नाम देखकर ही पता चला कि वे भी ओलंपिक जाने वाली इस टीम का एक हिस्सा है। उनके परिवार के लिए बहुत प्रसन्नता की बात थी और इस बात बार तो जैसे सबका उत्साह व प्रसन्नता दुगनी हो गई थी, क्योंकि उनका रूप भाई रूप सिंह भी संयुक्त प्रांत की ओर से ओलंपिक टीम में शामिल किया गया था।